दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, रिश्ते में प्यार होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि प्यार के बिना कोई भी रिश्ते का कोई मूल्य नहीं होता, कोई भी उसकी वैल्यू नहीं होती। दोस्तों, कई बार आप दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते होते हैं या आप दोनों एक रिश्ते में बंधे हुए होते हैं, वह रिश्ता प्यार का भी हो सकता है और विवाह का भी हो सकता है। लेकिन कई बार गर्लफ्रेंड रूठ जाती है या आपकी पार्टनर रूठ जाती है या आप दोनों के बीच में कोई इतनी बड़ी दरार आ जाती है कि एक दूसरे से मिलना बोलना सब कुछ बंद हो जाता है। यहाँ तक कि एक दूसरे की कई लोगों से बुराई भी करने लगते हैं या कई बार पति पत्नी के बीच में तलाक की स्थितियाँ पैदा हो जाती हैं। तो कई बार आपकी पार्टनर या गर्लफ्रेंड प्यार तो करती है, करने के लिए तैयार नहीं होती। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, चलो बताते हैं। दोस्तों, वीडियो में जानकारी पाकर आप सोच विचार करें, उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर तरह की अच्छी जानकारियों वाली वीडियो बिना किसी रुकावट के प्रतिदिन प्राप्त होती रहें। दोस्तों, काफ़ी ऐसी लड़कियां होती हैं जिनके मन में पहले से कई एक डर बैठे होते हैं और आप उनसे कुछ कहते हैं तो वे मना कर देती हैं, क्योंकि उन्हें डर बना रहता है कहीं हमारे साथ कुछ गलत ना हो जाए। तो सबसे पहले आप ऐसी स्थिति में उन्हें भरोसा दिलाने की कोशिश करें कि वे उनके साथ जो कुछ भी कर रही हैं हर एक तरीके से सुरक्षित हैं, या उनके मन में इस विषय को लेकर कोई भ्रम बैठा है तो उसे दूर करने की कोशिश करें। नंबर वन, दोस्तों, हर एक समस्या का हल बात करने से ही निकाला जा सकता है, वाद विवाद करने से नहीं, क्योंकि डीप लव को लेकर लड़कियों के मन में कई एक डर भी होते हैं। सबसे पहले आप उनके मन में बैठे हुए डर को खत्म करें और इस क्रिया के लिए उन्हें बूस्ट करें और प्रेरित करें, यहाँ तक कि प्रोत्साहन भी करें, उत्साहवर्धन करें। कुछ ऐसे भी उदाहरण दे सकते हैं जिनसे वे अपने आप को कंपेयर कर सकें कि जब इतना छोटा कर सकता है तो मैं क्यों नहीं। ऐसी कुछ स्थितियां पैदा करें और उनके मन का डर खत्म हो सके, यहाँ तक कि उन्हें सुरक्षा का हर तरह से विश्वास दिलाएं। दोस्तों, यह बात सच है, प्यार करने वाले विश्वास में आकर कुछ भी कर जाते हैं। एक बात जो सबसे महत्वपूर्ण यह है कि उन्हें कोई अंदरूनी या बाहरी समस्या भी हो सकती है तो उनसे सहजता से पूछ भी सकते हैं और उसके समाधान पर चर्चा करते हुए उसका हल भी निकाल सकते हैं।
सेकंड नंबर, दोस्तों लड़कियों का स्वभाव काफी शर्मीला और झिझक वाला होता है और डीप लव के लिए वे अपनी इच्छाएं कभी भी खुलकर व्यक्त नहीं करती। यहाँ तक कि लाख इच्छा होने के बाद भी एक हद तक ना ही बोलती रहती हैं। ऐसे में आपको बुरा नहीं मानना चाहिए, उनके फैसले का आपको सम्मान करना चाहिए। दोस्तों ऐसी स्थिति में आपको धैर्य बनाए रखना है, नाराज नहीं होना है और आपको यह बोलना है कि मैं प्यार तुमसे करता हूं, आखिर इच्छा होने पर कहाँ जाऊंगा, किसके पास जाऊंगा और तुम्हारे अलावा किसी के बारे में मैं तो सोच भी नहीं सकता। तुम्हारे साथ प्यार को लेकर हमारी भी कुछ उम्मीदें और इच्छाएं भी हैं। दोस्तों एक लड़की के लिए यह फैसला काफ़ी अहम होता है और बहुत बड़ा होता है, इसलिए उन्हें फैसला लेने में काफ़ी समय भी लग सकता है और यहाँ तक कि असमंजस में भी रहती हैं और आपको इसे ही खत्म करना होगा। थर्ड नंबर, दोस्तों लड़कियां बहुत ही भावुक स्वभाव की होती हैं। उन्हें अपनी भावनाओं में बहा ले जाएं और उनकी भावनाओं को समझें, उनकी भावनाओं से कनेक्ट होने की कोशिश करें। इस बात को लेकर उनके सामने थोड़े भावुक होने की जरूरत पड़ेगी, बस आपकी बात बन जाएगी। फोर्थ नंबर, आपके मन में जो भी विचार चल रहे हैं अपनी पार्टनर को खुलकर बताएं। अगर उसका मूड किसी कारण से खराब चल रहा है तो उसके साथ सीधे पहल करने की बजाय पहले उसका एंटरटेन करें, उसकी समस्याओं का समाधान करें। जब वह रोमांचकारी मूड में आ जाए तभी अपनी बात कहें। यदि आपने उसको किसी भी तरह से सपोर्ट किया है तो इसका हवाला देकर एहसान लादने की कोशिश ना करें। इसके बदले में कुछ पाने की और कुछ करने के लिए बिल्कुल भी ना कहें। इस समय जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा उनकी बड़ाई करें। यदि उनके मन में किसी भी तरह का कोई संदेह है, आपको ही उसे दूर करना होगा। इन बातों को लेकर लड़कियों के मन में कई एक निगेटिव विचार भी चल रहे होते हैं। दोस्तों आप जितना उन्हें प्यार करते हैं खुलकर उतना व्यक्त भी करें। उनकी नज़रों में अपनी अच्छी छवि बनाने की कोशिश करें। उन्हें ऐसा महसूस ना होने दें कि आप स्वार्थी हैं और यही सब पाने के लिए आप प्यार का दिखावा कर रहे हैं। जो भी आप करना चाहते हैं एक सरप्राइज के तौर पर उनके सामने आपको रखना होगा कि देखते हैं आखिर इसमें क्या होता है। ये नहीं कि आप अपनी इच्छा पूरी करना चाह रहे हैं। दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।